गुड आफ्टरनून बच्चों। कल मैंने आपको ये काम दिया था, लेकिन बड़े दुख की बात है कि किसी भी बच्चे ने मुझे काम नहीं भेजा है। और मैं अभी भी उम्मीद करता हूँ कि ये जो प्रश्नावली 5.3 है, इस प्रश्नावली 5.3 का पहला प्रश्न, पहले प्रश्न का पहला पार्ट मैंने किया था। सेकंड, थर्ड और फोर्थ पार्ट आप करेंगे, ये मैं नहीं करूँगा, ये आप करके मुझे बताएंगे। मैं क्वेश्चन नंबर 2 कर रहा हूँ। नीचे दिए गए योगफलों को ज्ञात कीजिए। तो ये एपी दे रखी हैं, सात धन दस सही एक बटे दो धन चौदह धन अप टू सो ऑन, और अंतिम पद है धन चौरासी, मतलब यहाँ से और यहाँ तक का योगफल करना है हमको। तो इसका अंतिम पद जो है चौरासी है। तो इसमें देखिए यहाँ मैंने सॉल्व किया है इसको, सात धन दस सही एक बटे दो धन चौदह धन अप टू सो ऑन धन चौवालीस। अब हमने इनको जोड़ के लिख दिया तो अब ये श्रेणी बन गई, सीरीज बन गई है एक। तो अब देखिए इसमें पहला पद, प्रथम पद A is equal to seven, सार्वंतर दूसरे में से पहला घटाओ, डी का मान मिल जाएगा सार्वंतर, डी इज इक्वल टू दस सही एक बटे दो ऋण सात। तो दस सही एक बटे दो को क्या लिख सकते हैं, दो, दो दाई बीस और एक इक्कीस बटे दो ऋण सात, इक्कीस बटे दो ऋण सात। अब इक्कीस बटे दो ऋण सात करना है तो दो का गुणा सात से करो, दो सत्ता चौदह, माने इक्कीस ऋण चौदह और सारे का बटा दो बराबर सात बटे दो। तो डी का मान कितना आ गया, सात बटे दो। अब इसका जो अंतिम पद है वो चौरासी है, तो इसका मतलब अंतिम पद माने इसका एनवा पद, इसमें पदों की संख्या ज्ञात नहीं है हमको कि यहाँ से और यहाँ तक कितने पद हैं ये ज्ञात नहीं है हमको। तो अंतिम पद माने ए एन, एनवा पद ज्ञात है हमको, अर्थात ए एन बराबर चौरासी है। तो अब ये फॉर्मूला लगाएंगे पहले हम, क्योंकि A N is equal to A plus N minus one into D, इस फॉर्मूले से ए एन का मान चौरासी हो गया बराबर सात धन N minus one into D, D का मान सात बटे दो। तो धन सात को इधर ले आएंगे तो ऋण सात हो जाएगा, चौरासी ऋण सात बराबर एन माइनस वन इंटू सात बटे दो। तो चौरासी ऋण सात कितना हो गया, सतहत्तर बराबर एन माइनस वन गुणा सात बटे दो। अब ये सात बटे दो गुणा में है यहाँ, तो यहाँ जो है भाग में चला जाएगा सतहत्तर के नीचे, सतहत्तर बटे सात बटे दो बराबर एन माइनस वन। अब ये सतहत्तर के नीचे सात बटे दो है तो ये भिन्न उलट जाएगी, इसका सात ऊपर आ जाएगा गुणा में सतहत्तर के साथ, सतहत्तर गुणा दो बटे सात हो जाएगा। सात से सतहत्तर कट गया, सात ग्यारह की सतहत्तर और ग्यारह दूनी बाईस, माने बाईस बराबर एन माइनस वन या एन माइनस वन बराबर बाईस, तो एन बराबर बाईस धन एक बराबर तेईस, तो एन का मान तेईस आ गया। तो इसका मतलब श्रेणी में कितने पद हैं? श्रेणी में तेईस पद हैं, तो अर्थात एन बराबर तेईस आ गया। अब इसके तेईस पदों का योगफल ज्ञात करना है, मतलब यहाँ से और यहाँ तक कितने पद हैं? तेईस पद हैं। इन तेईस पदों का योगफल ज्ञात करना है। तो योगफल वाला फॉर्मूला कि एन पदों का योगफल S N is equal to N upon two into two A plus N minus one into D. तो देखो एन का मान तेईस हो गया, तो एस तेईस बराबर तेईस बटे दो इंटू टू ए माने two into seven plus twenty three minus one, twenty three minus one into seven upon two. तो is equal to देखो तेईस बटे दो इंटू देखो सात दूनी चौदह धन तेईस ऋण एक बाईस धन सात बटे दो, दो से बाईस कट गया, दो ग्यारह की बाईस और ग्यारह सत्ता सतहत्तर आ गया यहाँ पे। तो चौदह धन सतहत्तर, तो तेईस बटे दो गुणा चौदह धन सतहत्तर कितना हो गया? इक्यानबे। तो तेईस गुणा इक्यानबे कितना हो गया? दो हजार तिरानबे बटे दो। दो हजार तिरानबे बटे दो को हम ऐसा भी लिख सकते हैं एक हजार छियालीस सही एक बटे दो। तो अब आपने ये ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब आपने इसका सेकंड और थर्ड पार्ट करके मुझे दिखाना है, मुझे भेजना है, मेरे नंबर पे भेजना है। जो बच्चा नहीं भेजेगा इसका मतलब वो नहीं पढ़ रहा है या वो प्रयास नहीं कर रहा है सवाल करने का, और जो प्रयास भी करेगा इसका मतलब वो कुछ ना कुछ तो कर रहा है। आप कीजिए, चाहे गलत हो, कोई बात नहीं है, गलत से ही आप सही करना सीखेंगे, इसलिए आप प्रयास करना सीखें, प्रयास कीजिए। धन्यवाद।